के RIMS के बारे में एक कहावत आजकल कही जा रही है कि RIMS नहीं सुधर सकता। कुछ ऐसी ही घटनाएं लगातार घट रही है जिस पर RIMS मौन साधे रहता है या जानबूझकर अनदेखी करता है। एक रिपोर्ट। इसमें हीमोफीलिया मरीज को नहीं मिली दवा, 4 महीने से RIMS में भर्ती था मरीज, डॉक्टरों ने RIMS से कर दिया डिस्चार्ज। RIMS निदेशक कार्यालय पहुंचा मरीज, पद्मश्री कामेश्वर प्रसाद ने मिलने से किया मना, वापस अपने घर बोकारो लौट गया मरीज। युवक का पैर कटने की कागार पर, युवक ने कहा दे दूंगा जान, निदेशक होंगे जिम्मेवार। RIMS के प्रशासनिक भवन के बाहर खड़े इस एम्बुलेंस को देखिए और अब एम्बुलेंस में पड़े इस युवक को देखिए। 4 महीने तक RIMS के हड्डी रोग विभाग में भर्ती रहने के बाद भी अब तक उसे इन्वर्टर की दवा फाइबा नहीं मिला। अब मरीज की समस्या खुद सुन लीजिए।
लोग दवाई नहीं दे रहा सर, और मेरा इतना प्रॉब्लम हो रहा है कि पैर काटने का स्थिति पे हो गया। और RIMS का जो डायरेक्ट है ना, बहुत बदमाशी कर रहा है। एलबी मांझी सर इतना चिट्ठी लिखा है इन लोगों को कि दवा दीजिए, मेरा मरीज का इतना प्रॉब्लम हो रहा है, दवा दीजिए, लेकिन नहीं, कोई फिक्र नहीं है इनको, है ना। और संतोष सर जो है वो 30 से 32 लाख का तक फैक्टर हमको चढ़ाया, लेकिन कोई लास्ट में इन्वर्टर निकल गया। मुंबई भेजे, मुंबई से रिपोर्ट आया, तो पर भी लोग नौटंकी कर रहा। 4 महीना 10 दिन से हम लोग यहीं पे है।
अब अपने बच्चे के दर्द से कहराती मां की ममता को देखिए। डॉक्टर एलबी मांझी ने दवा नहीं मिल पाने के कारण मरीज को डिस्चार्ज कर दिया। अस्पताल से जाते जाते परिजनों ने सोचा एक बार RIMS के निदेशक से मिल अपनी समस्या रख देते, मगर हुजूर तो मिस्टर इंडिया है जो आम लोगों को दिखते ही नहीं, किसी की मजबूरी को समझते ही नहीं।
सर दवाई लिखा, संतोष सर दवाई लिखा, चिट्ठी लिखा, थोड़ा भी फिक्र नहीं है। इतना दवाई संतोष सर दिया, कुछ काम नहीं हुआ है। बोल रहा था इन्वर्टर कीजिए, इन्वर्टर कीजिए, इन्वर्टर बम्बई से हम लोग करके लाए हैं, फिर नहीं दिया।
30 लाख का सिर्फ
उसका थोड़ा भी फिक्र नहीं है।
उल्टा पुल्टा कमेंट करता है हम लोग को कि नौटंकी कर रहा ही कर रहा है।
हम लोग कर बोल रहा कि नौटंकी मत कीजिए, यहाँ पर छुट्टी लेकर चल जाए, नहीं पैर कटना है तो चल जाइए।
सुपरिटेंडेंट साहब से मिलने के लिए आए थे। स्वास्थ्य मंत्री जो हमारे jharkhand सरकार के banna gupta है, उनसे भी हम मिल चुके थे उस दिन। तो वो खुद सामने ही बोल दिए थे सुपरिटेंडेंट साहब को कि इनका काम कर दीजिएगा। तब वो सुपरिटेंडेंट साहब क्या बोले, जब स्वास्थ्य मंत्री रहे थे उसी के सामने कि हम भेज देंगे, हम दे देंगे इनको। वो उनके सामने तो कुछ नहीं बोले कि ये नहीं मिलेगा, ये नहीं मिलेगा, ये ऐसे होता है, ऐसे होता है। स्वास्थ्य मंत्री के पास वो बोल दिए कि हम दे देंगे, और अभी तक देखो नहीं।
हमने तो पहले ही कहा कि RIMS के मिस्टर इंडिया बहुत ही कम लोगों को दिखते हैं, क्योंकि हुजूर किसी से मिलते ही नहीं है। अब एक मासूम युवा जिसके कई सपने होंगे, मगर उन सपनों से पद्मश्री महोदय को क्या लेना देना। इस तस्वीर को देखकर तो खैर हर किसी को दया आ जाए, मगर किसी की आंखों का पानी ही सूख गया तो उसे अब क्या कहे। Ranchi से news11 Bharat के लिए सहयोगी राजेश के साथ सत्यव्रत किरण की रिपोर्ट।